नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं Civil Engineering Support. दोस्तों, जितना पढ़ाई मैंने इंजीनियरिंग में करी है और जितना मुझे प्रैक्टिकली नॉलेज हुआ है साइट विजिट करके, उन सभी नॉलेज, सभी जानकारी को दोस्तों आप लोगों तक मैं पहुंचाने का काम इस छोटे से चैनल यानी कि Civil Engineering Support के माध्यम से आपके लिए कर रहा हूं। दोस्तों दोस्तों आज मैं एक साइट पे आया हूं और यहां पे वाकई बहुत ही समझदारी भरा काम किया गया है, जिसको कि आपको देखना चाहिए। और दोस्तों आपको याद होगा कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो डाला था कि बहुत बड़ी गलती सेंटरिंग में मुझे मिली थी और मैंने आपके साथ शेयर किया था। और बांस बल्ले का जो सपोर्ट है ना दोस्तों, उसको कितने एंगल पे लगाना चाहिए ताकि आपके छत में क्रैक ना आए और आपका शटर बहुत अच्छे तरीके से टिका रहे। दोस्तों इसके रिगार्डिंग मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैं कुछ गलतियाँ गिनाया था। तो आज का वीडियो में आप इसे देख करके इसका सही तरीका समझ सकते हैं। दोस्तों हमारे जो घर का हाइट होता है, सभी लोग का घर का हाइट जो अलग-अलग होता है। जैसे कि कोई 10 फीट का रखवाते हैं, कोई साढ़े दस फीट का, कोई 11 फीट का रखवाते हैं, कोई इससे थोड़ा सा ज़्यादा भी रखवाते हैं। तो अब ठेकेदार और मिस्त्री जो रहते हैं उनके साथ एक प्रॉब्लम ये आती है कि उनका जो बांस या बल्ला है जिसको कि वो चैनल में सपोर्ट डालते हैं, उसका साइज़ को तो वो चेंज नहीं कर सकते हैं, उसमें कुछ एडजस्ट करने का चीज़ तो रहता नहीं है। वहाँ उनके पास एक ऑप्शन रहता है कि वो बांस या बल्ले को नीचे से दोस्तों या ऊपर से काट सकते हैं, ठीक है। लेकिन उनके साथ एक प्रॉब्लम है कि अगर वो काट दिए और अगला साइट में अगर उससे ज़्यादा ऊंचा का अगर उनको कास्टिंग करना हुआ छत तो आती है। तो ये दोस्तों अपने बांस और बल्ले को काटने से पहले वो लोग हज़ार बार सोचते हैं कि आखिर इसको काटा जाए या ना काटा जाए, और लास्ट में वो लोग क्या करते हैं कि जुगाड़ पद्धति अपनाते हैं, वो जुगाड़ लगाते हैं, ठीक है। वैसे तो नियम है कि जो हमारा ये सपोर्ट है, बांस बल्ले का जो सपोर्ट है, वो वर्टिकली अपवर्ड रहना चाहिए, बिल्कुल सीधा रहना चाहिए, ठीक है। चूँकि देख सकते हैं किस तरह से जो है वो बांस पे इस चैनल को रखा गया है और उसके बाद कांटी लगाया गया है दोस्तों। लेकिन जो बांस का एंगल होता है, अगर मान लीजिए कि हमारे पास 10 फीट का ये छत है, ठीक है, 10 फीट हाइट आ रहा है छत का, और हमारा जो बांस है वो 11 फीट का है, साढ़े दस फीट का है, तो उस केस में क्या करते हैं, पहला बात कटिंग वाला जो मैंने बताया था, जिसको कि बहुत सारे मिस्त्री लोग अवॉइड करते हैं, वो काटते नहीं हैं अपने बांस को जल्दी, सोचते हैं कि ये बांस बर्बाद हो जाएगा। क्या करते हैं कि वो किसी एंगल पे झुका देते हैं, थोड़ा सा तो गड्ढा करते हैं, वो थोड़ा सा गड्ढा करते हैं ज़मीन में और उसके बाद वो लगा देते हैं। गड्ढा से भी काम नहीं बनता है तो वो गड्ढा भी करते हैं और थोड़ा सा टेढ़ा करके लगा देते हैं। तो ये चीज़ भी एक समय एक हद तक सही है। कैसे सही है वो मैं आपको बता रहा हूँ।
ये देखिए, आप इस वाले बांस को अगर देखते हैं, बहुत ज़्यादा इंक्लाइनेशन उसमें दिया गया है। ये देखिए बांस में, ये देखिए ये वाला बांस को अगर झुकाया गया है, इसको आप देख सकते हैं, इस बांस को बहुत ज़्यादा झुकाया गया है, बाएं तरफ ये झुका हुआ है। उसके लिए उसी चैनल में आपको क्या करना होगा, देखिए एक बांस को हमने बायां तरफ ये झुकाया हुआ है, तो उसके बगल वाले बांस को दोस्तों उसी चैनल में ध्यान देंगे कि उसी चैनल में दाहिने के साइड घुसाएंगे और दाहिने साइड दोस्तों ये झुकाएंगे, मतलब क्रॉस बनना चाहिए, दोनों बांस मिला करके क्रॉस बनना चाहिए और दोनों का एंगल दोस्तों अलग-अलग होना चाहिए। एक बाएं की तरफ खींचेगा और एक दाहिने की तरफ खींचेगा। तो आफ्टर ऑल क्या होगा कि हमारा जो चैनल होगा, हमारा जो शटरिंग होगा वो दोस्तों बैलेंस होगा और हमारा शटरिंग बिल्कुल भी नहीं हिलेगी और आराम से आप इत्मीनान से वहाँ कास्टिंग कर पाएंगे। और यही टेक्निकल सही है। ये देखिए ये क्रॉस बन रहा है ना, बस यही चीज़ होनी चाहिए और उसी वाले चैनल पर होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि एक को बाएं में किए हैं और एक चैनल में सभी बांस को बाएं तरफ लगा दिए, एक चैनल में सभी को दाएं तरफ लगा दिए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। एक को बाएं में लगाए हैं तो उसके जस्ट बाद दोस्तों दाएं में भी लगाना होगा। तो उम्मीद करते हैं ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश कीजिए कि सीधा ही बांस को रखा जाए। फिर मिलते हैं, धन्यवाद।